नमस्कार, Capital TV का खास शो सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। आज का सबसे बड़ा सवाल ये है कि दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल ने इस्तीफा क्यों दिया। दरअसल अचानक कल शाम एक बड़ी खबर दिल्ली से आई कि दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। सूत्रों ने बताया कि अनिल बैजल ने निजी कारणों से पद से इस्तीफा दिया, पर सवाल यह है कि क्या वाकई अनिल बैजल ने अपने किसी निजी कारण से इस्तीफा दिया या कोई और वजह? क्योंकि दिल्ली के एलजी में बदलाव की सुगबुगाहट तो काफी पहले से थी। Arvind Kejriwal और एलजी के बीच तकरार की खबरें तो जग जाहिर है और Arvind Kejriwal को भी कहीं ना कहीं संकेत था कि उपराज्यपाल बदले जाएंगे। तो क्या लक्षद्वीप के प्रशासक प्रफुल्ल खोड़ा पटेल का दिल्ली ट्रांसफर हो रहा है? क्या वो अब दिल्ली के उपराज्यपाल बनाए जाने वाले हैं? ये सवाल हम नहीं, कुछ महीने पहले ये सवाल उठाया था दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने ही। तो आज इसी अहम सवाल पर चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के सीनियर एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे बड़ा सवाल ये है कि दिल्ली के उपराज्यपाल ने इस्तीफा क्यों दिया?
देखिए, दिल्ली के उपराज्यपाल ने इस्तीफा दिया या फिर उन्हें लग रहा था कि अब उनका कार्यकाल पूरा हो रहा है तो उससे पहले ही पद छोड़ दें। बेसिकली दिसंबर तक उनका कार्यकाल था और इस बीच लगातार ये चर्चा चल रही थी कि दिल्ली का प्रशासक जो उपराज्यपाल होंगे वो दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal के सियासी दाव पेच का सही जवाब नहीं दे पा रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी को भी ये लगती थी और भारतीय जनता पार्टी लगातार इस बात के लिए प्रयास कर रही थी कि यहाँ पर जो उपराज्यपाल हों वो केंद्र और राज्य के बीच के टकराव को देख सकें। जो यूनियन टेरिटरी दिल्ली है उसमें विधानसभा है, सरकार है, तो यहाँ पर लगातार अनिल बैजल की ही बात नहीं है, Najeeb Jung के समय भी दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal एक नए तरीके की सियासत करते हैं। ये केजरीवाल स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स है, इसमें हर जिम्मेदारी दूसरे के ऊपर थोपी जाती है और इसमें दिल्ली का अगर विकास नहीं हो रहा है तो केंद्र सरकार जिम्मेदार है, दिल्ली में अगर सुरक्षा का मामला आ गया तो केंद्र सरकार जिम्मेदार है, दिल्ली के कुछ भी ऐसे मामले आते हैं जिसमें Arvind Kejriwal घिरते दिखते हैं उसमें वो केंद्र सरकार के ऊपर आरोप लगा देते हैं। और उसी में जो प्रशासनिक कब्जे की बात है, बेसिकली पुलिस के ऊपर इनका अधिकार होना चाहिए या फिर जो ज़मीन का मामला है दिल्ली का जिस पर केंद्र सरकार का अधिकार होता है, ये सारे पूर्ण राज्य के तरीके से दिल्ली को हैंडल करने की कोशिश Arvind Kejriwal करते हैं। इसके लिए अभी भी सुप्रीम कोर्ट में विवाद चल रहा है कि दिल्ली का असली बॉस कौन होगा। और इसमें जो दिल्ली के अब तक जितने उपराज्यपाल रहे वो इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस से यानी कि प्रशासनिक सेवा से आते रहे हैं।
कहीं ना कहीं उनका प्रशासन से जुड़ाव रहा है, राजनीति से नहीं रहा है। और यहाँ पर जो सीएम Kejriwal हैं वो राजनीति ही करते हैं और हर चीज़ को राजनीतिक एजेंडे से देखते हैं। तो इस बीच ये चर्चा चल रही थी और जो praful patel की बात आपने कही, उनके नाम से पहले ही Arvind Kejriwal की परेशानी बढ़ी हुई थी, हेकड़ी दूर हो गई थी, इसलिए उन्होंने एक परसेप्शन क्रिएट करने की कोशिश की कि पहले से ये राजनीतिक माहौल तैयार किया जाए कि दिल्ली का अगला जो एलजी हो वो किसी राजनीतिक दल से जुड़े हुए ना हो, यानी सियासी ना हो, बल्कि एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के ही कोई हो।
जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा, क्योंकि कोई भी रोना होता है, कोई भी आरोप होता है, Arvind Kejriwal केंद्र सरकार पे थोप देते हैं, अपना ठीकरा फोड़ देते हैं।
और इसीलिए ऐसा
लेकिन जब से उपराज्यपाल अनिल बैजल ने इस्तीफा दिया तब से अगला सवाल जो महत्वपूर्ण है यही उठ रहा है कि अब अगला उपराज्यपाल दिल्ली का कौन होगा।
हाँ, अभी इसके ऊपर तो चर्चा चल रही है और फैसला भी इतना जल्दी नहीं लिया जाएगा, हर पक्ष पहलू को देखा जा सकता है। तो लेकिन सवाल ये जरूर है कि दिल्ली का जो उपराज्यपाल अब नियुक्त होंगे वो फिर से एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस से होंगे, या फिर अगर वो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस से होंगे तो उनका जुड़ाव कैसा रहा होगा, या फिर वो Arvind Kejriwal के सियासी दांव पेच का सही जवाब दे सकते हैं कि नहीं। और यही डर Arvind Kejriwal के अंदर पहले से थी, इसलिए उन्होंने praful patel का नाम तीन चार महीना पहले लिया था। उन्होंने ट्वीट करके पहले ही कह दिया, यानी कि सुगबुगाहट तो पहले से थी। और Arvind Kejriwal को इस बात का डर है कि अगर कोई राजनीति से जुड़ा हुआ व्यक्ति यहाँ का राज्यपाल बनता है तो वो सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव जो स्ट्रगल है, दोनों के सत्ता की नहीं बल्कि एडमिनिस्ट्रेशन पर कब्जा करने की लड़ाई जो चल रही है उसको वो भी सियासी रंग देंगे। जैसे praful patel की बात हो रही है, लक्षद्वीप में आप देखिए praful patel ने क्या क्या किया, पूरा सियासी बवाल मच गया इसके कारण, क्योंकि उन्होंने कुछ हार्ड फैसले लिए, ऐसे फैसले लिए जिससे वहाँ की पॉलिटिकल पार्टियों की बात तो छोड़ दीजिए, वहाँ के एक बड़ा वर्ग ही नाराज होता दिखाई पड़ा। ऐसा कहा गया कि मुस्लिमों को टारगेट किया जा रहा है, जबकि एक सामान्य सा परिवर्तन था, बीफ पर बैन करना या अल्कोहल को मंजूरी दे देना एक टूरिस्ट प्लेस में। उन्होंने इसके लिए रीजन दिया कि यहाँ पर एक टूरिस्ट प्लेस है, जो भी बाहर से लोग आते हैं उनको घूमने के लिए आते हैं, मौज मस्ती करने के लिए आते हैं, तो उनके लिए अल्कोहल की व्यवस्था की जानी चाहिए, लिक्विड चाहिए उनको। और इसलिए उसके ऊपर जो बैन लगाया गया था, मतलब एक तरह से इस्लामिक कानून, शरिया कानून की तरह से वहाँ पर ट्रीट किया जा रहा था। तो उस अर्थों में जो देखा जा रहा था, क्योंकि वहाँ के मुस्लिम ही इससे परेशान हुए, ज़्यादा बीफ पर प्रतिबंध लगाने से परेशान हुए, मिड डे मील स्कीम में जो नॉनवेज को बैन कर दिया उन्होंने। तो ये जो बड़े फैसले थे उससे जो परेशानी वहाँ पर क्रिएट हुई सियासी तौर पर, अब Arvind Kejriwal को लगता है कि अगर ऐसे कोई उपराज्यपाल यहाँ नियुक्त होंगे तो उसके बाद समस्या बढ़ जाएगी इनके लिए, क्योंकि अब जो अधिकार प्रशासन के ऊपर कब्जा को लेकर था अब सियासी हो जाएगा। तो इसलिए Arvind Kejriwal को जो काउंटर करने के लिए केंद्र सरकार या भाजपा की सरकार को लगभग ये लगता है कि यहाँ पर एक ऐसे व्यक्ति को एलजी बनाया जाए जो कि सियासत को भी समझते हैं और Arvind Kejriwal के सारे दाव पेच जो हैं उसका जवाब उनके पास हो।
तो क्या वो परफेक्ट नाम हो सकता है praful patel? क्योंकि Arvind Kejriwal ने भी ट्वीट करके संकेत दिया, चर्चाएं भी चल रही हैं, क्या लगता है बन सकते हैं?
हाँ, ये चर्चा तो चल रही थी और ये बन भी सकते हैं, लेकिन सवाल इसीलिए उठ रहा है कि Arvind Kejriwal ने पहले क्यों उनका नाम लिया?
जी।
नाम लेने के पीछे भी बड़ा कारण यही था। Arvind Kejriwal praful patel का नाम ले रहे थे, इसका मतलब था कि वो चाहते हैं कि दिल्ली का अगला एलजी हो, वो राजनीतिक संबंध वाला न हो। वो चाहते हैं कि पहले की तरह ही, जैसे एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस से हो, एकेडमिक से हो, कोई भी प्रशासक के तौर पर आए, न कि कोई नेता जो काम कर चुके हैं किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ। और praful patel से डर तो इसलिए है क्योंकि वो भी गुजरात के हैं और बहुत नज़दीकी माने जाते हैं पीएम मोदी के, उनके साथ बिल्कुल।
जी। जी, और स्ट्रिक्ट डिसीजन लेने में भी काफ़ी एक्टिव हैं।
और पहले वो पीएम मोदी के कैबिनेट में भी रह चुके हैं। जब पीएम मोदी वहाँ से दिल्ली की तरफ आए तो उनको फिर उपराज्यपाल बनाया गया, दादर नगर हवेली का, फिर लक्षद्वीप का एडमिनिस्ट्रेटर जो अभी हैं वो एडिशनल चार्ज है उनके पास। तो ये स्थितियां जो बनी है उसमें Arvind Kejriwal को लगातार लगता है कि अमित शाह और पीएम मोदी के नज़दीकी व्यक्ति को अगर दिल्ली भेजा जा रहा है तो उसके पीछे कहीं न कहीं आम आदमी पार्टी की जो सियासत चल रही है दिल्ली में उसको कमज़ोर करने की रणनीति भारतीय जनता पार्टी बनाएगी।
जी बिल्कुल, अभी तो हालांकि नाम का ऐलान नहीं है, कुछ दिनों में क्लियर हो जाएगा कि अगला उपराज्यपाल कौन होगा, लेकिन जो भी होगा सोच समझ के फैसला लिया जाएगा। अब जो भी राज्यपाल उपराज्यपाल बनते हैं, क्या लगता है Arvind Kejriwal की मुश्किलें कितनी बढ़ेंगी?
Arvind Kejriwal की मुश्किल तो बढ़नी ही है, क्योंकि Arvind Kejriwal हमेशा टकराव में ही रहते हैं। उनका ऐसा नहीं है कि अनिल बैजल के साथ ही था, इससे पहले जो Najeeb Jung थे उनके साथ भी उनका ऐसा ही रिलेशन था। और अब दिल्ली की जनता के लिए है, दिल्ली की जनता जो है वो Arvind Kejriwal के इस दांव पेच को कैसे समझती है, उसके लिए उपराज्यपाल क्या कर पाते हैं आगे, उस पर डिपेंड करता है कि Arvind Kejriwal को कितना फ़ायदा या नुकसान हो सकता है। डर Arvind Kejriwal के सामने यही है कि वो तो लगातार आरोप लगाते हैं, लेकिन उनके आरोपों का जो जवाब होता है वो एलजी नहीं दे पाते हैं। उनका जवाब बहुत तो भारतीय जनता पार्टी दे देगी, प्रेस कॉन्फ्रेंस हो जाएगा। लेकिन अब अगर ऐसी स्थिति आई और कोई ऐसे व्यक्ति को एलजी बनाया गया जो Arvind Kejriwal का जवाब उन्हीं के शब्दों में, उन्हीं के तरीकों से दे सके, और अगर ऐसा हुआ तो Arvind Kejriwal के लिए मुश्किलें खड़ी हो जाएगी।
लेकिन बार बार क्यों ऐसा देखा जाता है एलजी और Arvind Kejriwal के बीच तकरार, और इसका सोल्यूशन क्या है, कैसे इससे निपटारा पाया जा सकता है?
इससे निपटारा तो एक ही तरीका है, Arvind Kejriwal यहाँ से जाएंगे और इसका निपटारा हो जाएगा, क्योंकि इससे पहले भी कांग्रेस की सरकार रही है, कांग्रेस की सरकार में भी एलजी रहे हैं और इसी तरीके से प्रशासन दिल्ली की चलती रही है।
जी। जी।
आज भी ऐसा कुछ नहीं है कि Arvind Kejriwal ने दिल्ली में बहुत बड़ा परिवर्तन कर दिया, सुधार कर दिया या दिल्ली को बहुत ज़्यादा विकसित कर दिया। ये इनकी पॉलिसी भले ही जो कहते हैं कि पॉपुलिस्ट पॉलिटिक्स है, जो पॉपुलिस्ट तरीके से ये लोगों को खुश करने की कोशिश किए, कुछ फ्री के बिजली और पानी दिए, इससे लोग और खुश हो गए। लेकिन डेवलपमेंट की बात करें तो अभी भी दिल्ली के जनता से, सामान्य लोग से बात करेंगे तो वो Arvind Kejriwal से बेहतर मुख्यमंत्री के तौर पर शीला दीक्षित का नाम लेते हैं।
बिल्कुल।
और शीला दीक्षित के समय में भी ऐसा नहीं हुआ। जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार दिल्ली में थी उस समय भी नहीं हुआ, जब केंद्र में कांग्रेस की सरकार भी रही, कांग्रेस की सरकार के बदले वहाँ पर भी चेंज होते रहे, फिर भी टकराव नहीं रहा, क्योंकि उन लोगों ने स्वीकार किया था कि दिल्ली बेसिकली कोई स्टेट नहीं है, पूरे देश की राजधानी है।
नहीं रहा। बिल्कुल। बिल्कुल।
और अगर दिल्ली राजधानी है तो यहाँ का प्रशासन इसी तरह से चलाया जा सकता है। अगर दिल्ली को पूर्ण राज्य बना दिया जाएगा तो कई समस्याएं आ सकती है। अगर Arvind Kejriwal जैसा सीएम है और ज़मीन दिल्ली सरकार के हवाले कर दिया जाए, कल एक एम्बेसी के लिए ज़मीन की ज़रूरत पड़ेगी तो केंद्र सरकार एप्लीकेशन भेजती रहेगी दिल्ली की सरकार के पास और ये रिजेक्ट करते रहेंगे। पुलिस व्यवस्था अगर Arvind Kejriwal के पास हो, प्रशासन Arvind Kejriwal के पास हो, तो ऐसे अगर मुख्यमंत्री हो जाते हैं जिनका केंद्र के साथ डायरेक्ट टकराव हो, तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर डेलीगेट्स आते हैं, विदेशी राष्ट्रपति आते हैं, प्रधानमंत्री आते हैं, और इसकी सुरक्षा की व्यवस्था कौन करेगा?
जी। बिल्कुल।
दिल्ली पुलिस को वो कुछ न कुछ, प्रधानमंत्री हैं, इतने सारे मिनिस्टर हैं, प्रेसिडेंट हैं, सबका कहीं न कहीं आना जाना होता है दिल्ली में। और दिल्ली में केंद्र सरकार के पास से अगर दिल्ली पुलिस राज्य सरकार के पास आ जाएगी तो कई जगह पर ऐसी परेशानियां पैदा हो जाएगी, जैसा कि कुछ दिन पहले पंजाब में हुआ।
बिल्कुल, हाँ।
आप पंजाब का मामला सामने है, देख सकते हैं, पंजाब में कांग्रेस की सरकार, प्रधानमंत्री का दौरा, और उस समय कोऑर्डिनेशन का इतना ज़्यादा अभाव रहा, जिसको एक बड़ा मुद्दा सुप्रीम कोर्ट ने भी ये मान लिया कि प्रधानमंत्री के सुरक्षा के साथ खिलवाड़ नहीं किया जा सकता, ये बहुत ही एक तरह से क्षमा नहीं करने वाला अपराध है, इसकी पूरी जांच होनी चाहिए।
जी, बिल्कुल।
तो उस तरह की व्यवस्था तो दिल्ली में भी हो जाएगी, कोऑर्डिनेशन नहीं रहेगा तो। इसलिए ये सारी व्यवस्थाएं की गई है दिल्ली के लिए। तो जब तक Arvind Kejriwal रहेंगे तब तक एक टकराव खत्म नहीं हो सकता। अगर बाय द वे किसी और की सरकार भी होती केंद्र में, तभी भी Arvind Kejriwal ऐसे ही होते।
जी, एक आखिरी सवाल मेरा आपसे है, बीजेपी की पूरी नज़र अब दिल्ली में है, एमसीडी का एकीकरण को लेकर भी बड़ा फैसला लिया गया, एमसीडी इलेक्शन चुनाव भी नज़दीक है, बीजेपी कितना फूक फूक के कदम उठाएगी नए उपराज्यपाल की नियुक्ति को लेकर?
बिल्कुल, दिल्ली के लिए तो भारतीय जनता पार्टी अभी देख रही है कि ये सामने में एमसीडी का चुनाव है और हालांकि ये चुनाव बहुत जल्दी में नहीं होने जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी ने जो यहाँ पर अवैध निर्माण के खिलाफ चलाया है, ऐसे ही Arvind Kejriwal पूरी तरह से फंसे हुए हैं उस मामले में। लेकिन इस बीच दिल्ली के उपराज्यपाल की भूमिका Arvind Kejriwal के सवालों का जवाब देने के लिए है। Arvind Kejriwal जो बार-बार आरोप लगाते हैं कि हमारी असफलता, विफलता जो है उसके लिए दूसरे लोग जिम्मेदार हैं और इनकी जो छोटी-मोटी सफलता है उसके लिए ये खुद जिम्मेदार हैं। ये छोटी-छोटी चीज़ों को जो बड़ा बना के पेश करते हैं उसके लिए एडमिनिस्ट्रेशन के तौर पर जवाब देना, यानी कि अगर एलजी ये चाहते तो ये बता सकते हैं कि भाई Arvind Kejriwal जो आरोप लगा रहे हैं वो गलत है, ये अपनी विफलता को छुपाने के लिए कर रहे हैं, दिल्ली की स्थिति ये हो सकती है, लेकिन वो नहीं कर पाते हैं क्योंकि ये लोग एडमिनिस्ट्रेशन से आए हुए हैं, राजनीतिक सियासी दाव पेच को नहीं समझते हैं। तो कहीं न कहीं एक ऐसे उपराज्यपाल की ज़रूरत है जो Arvind Kejriwal का सही चेहरा दिखा सके कि इनका मकसद क्या है, हर मामले में सियासत करने से चूकते नहीं हैं।
जी चलिए, अब देखना होगा कि अगला उपराज्यपाल कौन होता है। बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal और बैजल के बीच कई बार फैसलों को लेकर टकराव देखा गया। जुलाई 2013 में Najeeb Jung को दिल्ली का एलजी बनाया गया था। उनके कार्यकाल के दौरान भी एलजी ऑफिस और दिल्ली सरकार के बीच काफी तनातनी रही। फिर 22 दिसंबर 2016 को Najeeb Jung ने अचानक पद से इस्तीफा दे दिया। इसके बाद retired civil servant Anil Baijal को दिल्ली का नया उपराज्यपाल नियुक्त किया गया था और अब अनिल बैजल ने भी अपने पद से इस्तीफा दे दिया। अब देखना होगा दिल्ली का अगला उपराज्यपाल किसे बनाया जाता है। हमारे खास शो सबसे बड़ा सवाल में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।